शरीर का इशारा दर्द बताता है कि हमें अपने स्वास्थे पर ध्यान देने की आवश्यक्ता है यह एक संकेत है कि हमें अपने शरीर की देख भाल करनी चाहिए हमें इस इशारे को समझना चाहिए हमें अपने शरीर की बात सुननी चाहिए और इसे अन देखा नहीं करना चाहिए यह महत्वपूर्ण है कि हम अपने शरीर के संकेतों को समझें और उन पर ध्यान दें यह थकान, चोट या बीमारी का इशारा हो सकता है दर्द कई कारणों से हो सकता है जैसे कि अत्यधिक थकान, चोट या किसी बीमारी का संकेत यह हमें बताता है कि हमें आराम की आवश्यक्ता है या हमें चिकित्सा सहायता की आवश्यक्ता है यह बहुत जरूरी है कि हम दर्द को नजर अंदाज ना करें दर्द को नजर अंदाज करना हमारे स्वास्थे के लिए हानिकारक हो सकता है हमें इसे गंभीरता से लेना चाहिए और समय पर चिकित सा सहायता लेनी चाहिए समझें कि आपका शरीर क्या कह रहा है अपने शरीर के संकेतों को समझना और उन पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है यह हमें स्वस्थ और खुशहाल जीवन जीने में मदद करता है समय पर इलाज से बड़ी परिशानी से बचा जा सकता है समय पर इलाज और सही देखभाल से हम बड़ी समस्याओं से बच सकते हैं और अपने जीवन को बहतर बना सकते हैं इसलिए अपने शरीर की बात सुनें और इसे नजर अंदाज न करें दर्ध के प्रकार पहचानना जरूरी दर्ध हमारे शरीर का एक संकेत है कि कुछ गलत हो रहा है यह एक चेतावनी है जो हमें बताती है कि हमें अपने शरीर पर ध्यान देना चाहिए दर्ध कई طरह के होते हैं यह मांस्पेशियों, जोडों, सिरदर्द और अन्य प्रकार के हो सकते हैं। हर प्रकार का दर्द अलग-अलग कारणों से होता है और इसका इलाज भी अलग-अलग होता है। ठकान से होने वाला दर्द थोड़ी देर का होता है। यह आम तोर पर आराम करने या हलकी स्ट्रेचिंग करने से ठीक हो जाता है। यह दर्द अक्सर उन लोगों में देखा जाता है जो शारीरिक गतिविधियों में सनलगन होते हैं। मानस्पेशियों में खिंचाव से भी दर्द होता है। यह दर्द तब होता है जब हम अपने शरीर को अत्यधिक तनाव में डालते हैं। मानस्पेशियों का खिंचाव आम तोर पर खेल कूद या भारी काम करने के बाद होता है। जोडों का दर्द उम्र के साथ यह दर्द अकसर बुजर्गों में देखा जाता है। और यह गठिया या अन्य जोडों की समस्याओं के कारण हो सकता है। यह दर्द चलने फिरने में कठिनाई पैदा कर सकता है। कमर और गर्दन का दर्द आम है, खास कर जो लोग ज्यादा देर बैठते हैं। यह दर्द खराब मुद्रा या लंबे समय तक एक ही स्थिती में बैठने के कारण हो सकता है। यह दर्द अकसर ऑफिस में काम करने वाले लोगों में देखा जाता है। यह जानना जरूरी है कि आपको कैसा दर्द हो रहा है। दर्द का प्रकार और उसकी तीवरता को समझना महत्वपूर्ण है ताकि आप सही उपचार कर सकें। दर्द का सही आकलन करने से आप यह जान सकते हैं कि आपको किस प्रकार की चिकित्सा की आवश्यक्ता है। और उचित उप्चार की सलाह दे सकते हैं योग और ध्यान भी दर्द को कम करती है बलकि मानसिक तनाव को भी कम करती हैं जिससे समगर स्वास्थे में सुधार होता है अपने कारेस थल को एरगोनॉमिक बनाना भी महत्वपूर्ण है सही कुरसी, डेस्क और अन्य उपकरणों का उपयोग करने से कमर और गर्दन के दर्द को कम किया जा सकता है इसके अलावा नियमित ब्रेक लेना और स्ट्रेचिंग करना भी महत्वपूर्ण है फिजिकल थेरपी और मसाज थेरपी भी दर्द को कम करने में प्रभावी हो सकती है ये थेरपी मानस्पेशियों और जोडों के दर्द को कम करने में मदद करती है और शरीर की गतिशीलता को बढ़ाती है दर्द का एक डाइरी रखना भी सहायक हो सकता है इसमें आप अपने दर्द के प्रकार, तीवरता और समय का रिकॉर्ड रख सकते हैं यह जानकारी डॉक्टर को आपकी स्थिती को बेहतर धंक से समझने में मदद कर सकती है और सही उप्चार की योजना बनाने में सहायक हो सकती है सही उपचार और देखभाल से दर्द को कम किया जा सकता है और जीवन की गुणवत्ता में सुधार किया जा सकता है इसलिए दर्द को नजर अंदाज न करें और सही समय पर सही कदम उठाएं खत्रे की घंटी कब जाईं डॉक्टर के पास? कुछ दर्द सीरियस होते हैं और डॉक्टर को दिखाना जरूरी होता है अगर दर्द लगातार रहे तो लापरवाही मत करो अचानक और तेज दर्द भी चिंता की बात हो सकती है अगर दर्द के साथ बुखार, चक्कराना या उल्टी जैसे लक्षन दिखाई दें तो तुरंत डॉक्टर से बात करें ये किसी बड़ी परेशानी का इशारा हो सकते हैं लगातार दर्द के कई कारण हो सकते हैं यह दर्द कभी-कभी असहनीय हो सकता है और हमारे दैनिक जीवन को प्रभावित कर सकता है इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं जिन में से कुछ आम और कुछ विशेश होते हैं गठिया जोडों में दर्द और सूजन का कारण बनता है यह एक आम समस्या है, खास कर व्रिध लोगों में गठिया के कारण जोडों में सूजन और कठोरता हो जाती है जिससे चलने फिरने में कठिनाई होती है इसके इलाज के लिए सही दवाईयों और व्यायाम की आवश्यक्ता होती है नसों में चोट या दबाव से भी दर्द हो सकता है यह दर्द अक्सर तीवर और जलन जैसा होता है नसों में चोट या दबाव के कारण होने वाला दर्द लंबे समय तक रह सकता है और इसके लिए विशेश उपचार की आवश्यक्ता होती है थाईराइड की प्रॉबलम भी शरीर में दर्द का कारण बन सकती है थाईराइड ग्रंथी के असंतुलन से मांस्पेशियों में कमजोरी और दर्द हो सकता है थाईराइड की समस्या का सही समय पर इलाज करना बहुत जरूरी है ताकि दर्द और अन्य लक्षनों को कम किया जा सके गलत रहन सहन भी दर्द का एक बड़ा कारण है गलत तरीके से बैठना, खड़े होना या सोना हमारे शरीर के विभिन हिस्सों में दर्द का कारण बन सकता है सही मुद्रा और एर्गोनॉमिक सलाह का पालन करके हम इस दर्द को कम कर सकते हैं धूमरपान, शराब पीना, ठीक से ना सोना ये सभी आदतें हमारे शरीर के लिए हानिकारक है ये आदतें हमारे शरीर में सूजन और दर्द को बढ़ा सकती है स्वस्थ जीवन शैली अपना कर हम इन समस्याओं से बच सकते हैं और गलत खाना खाने से शरीर में दर्द और सूजन बढ़ा सकती है जंक-फूड और अस्वास्थेकर भोजन हमारे शरीर में सूजन और दर्ध का कारण बन सकते हैं संतुलित और पौश्टिक आहार का सेवन करके हम अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं और दर्ध से बच सकते हैं सही खान-पान और जीवन-शैली अपना कर हम अपने शरीर को स्वस्थ और दर्द मुक्त रख सकते हैं दर्द से बचने के लिए रोज एक्सरसाइज करें यह मांस्पेशियों को मजबूत बनाता है और जोडों को स्वस्थ रखता है अच्छा खाना खाएं जिसमें फल, सब्जियां और साबुत अनाज शामिल हो पूरी नींद लें और तनाव से दूर रहें शरीर में पानी की कमी न होने दें, खूब पानी पीएं यह जोडों के लिए तेल का काम करता है और मांस्पेशियों को स्वस्थ रखता है अगर दर्द ज्यादा दिन तक रहे या बार-बार हो तो डॉक्टर से सलाह जरूर लें समय पर इलाज से दर्द कम हो सकता है और बड़ी बीमारियों से बचा जा सकता है याद रखें, हेल्थ ही सबसे बड़ा धन है अपने शरीर का ध्यान रखें और स्वस्थ जीवन जीए ध्यान अपने ऑफने पास पास ट्यान पंढ़ी में धना बार कशँrition médico यादस। यादस। यादस।